Hey guys, welcome to psych Awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे और सभी को हैप्पी होली। इंपॉर्टेंट वैकेंसीज आ गई है परमानेंट सेंटर की गवर्नमेंट जॉब है। टोटल Post 5,500 के करीब है। आप सभी अप्लाई कर सकते हो। कुछ में फ्रेशर्स मांगे हैं, कुछ में एक्सपीरियंस होल्डर हैं। सभी सब्जेक्ट के लिए अलग अलग वैकेंसीज है। SSC के बारे में जिन्हें नहीं पता, फुल फॉर्म है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, जो आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट का आपका एग्जाम करवाता है और आपका सिंगल एग्जाम होने वाला है इसमें 100 मार्क्स का। उसके बेसिस पर ही आपको सेंट्रल गवर्नमेंट की परमानेंट ऑफिसर लेवल की जॉब है सारी, वो आपको मिल जाएगी। Salary आपकी 60,000 से अबव ही Salary आपकी रहेगी इसमें। जिनको पता है उनके अच्छी बात है, जिन्हें बता रहा हूँ, जिनको नहीं पता। सारी जो Post होंगी वो मिनिस्ट्रीज़ की Post होती है आपकी, ठीक है, डिपार्टमेंट मिनिस्ट्रीज़ के रहेंगे। तो SSC उनके एग्जाम कंडक्ट कराता है। तो इसमें Post बहुत सारी हैं, लेकिन पीडीएफ टोटल एक सौ पैंतीस, वन थर्टी फाइव पेजेस का पीडीएफ है, तो सर्च करना बहुत टफ है। पीडीएफ में क्वालिफिकेशन नहीं मेंशन है, तो क्वालिफिकेशन आपको कैसे मिलेंगे आपको बताऊंगा, क्योंकि वेबसाइट बिल्कुल नहीं चल रही है SSC की, काफ़ी लोड SSC की वेबसाइट में है। तो तकरीबन मुझे भी 2 दिन लगे हैं वैकेंसी ढूंढने में। आज कुछ Post बताऊंगा, कल अलग से कुछ Post इन्फॉर्म करूंगा, परसों कुछ और बताऊंगा Post, क्योंकि एक साथ बहुत सारी Post हैं, तकरीबन 500 के प्लस डिपार्टमेंट हैं, जिन्हें कवर करना एक वीडियो में मुश्किल है काफ़ी। तो बात करूँ वैकेंसीज की, तो आपकी जो फॉर्म थे वो 6 मार्च को रिलीज़ हो गया था आपका फॉर्म। आपको बता दूं लास्ट डेट है फॉर्म भरने की 27 मार्च। कल ही फॉर्म भर लेना, वेबसाइट नहीं चल रही है, लेट करोगे तो आपका फॉर्म नहीं भर पाएगा, जॉब आपके हाथ से निकल जाएगी, क्योंकि बहुत कमी से गवर्नमेंट में सिंगल फेज एग्जाम में SSC की Post आती है। फेज़ 11 की जॉब है आपकी, और 100 रुपये का आपका फॉर्म होगा, आपको बता दूं पहले ही, ऐसे हंड्रेड रुपये का आपकी फ़ी होगी। और एग्जाम होगा आपका जून जुलाई में, डेट आ गई, अब टेंटेटिव डेट है, कंफर्म मानो इसको, SSC कंफर्म डेट एग्जाम ले रहा है आपका, जून जुलाई में आपका एग्जाम हो जाएगा फेज़ 1 का, और फेज़ 1 ही आपका, सॉरी फेज़ 11 का, और एक ही फेज़ में आपका सिंगल एग्जाम होगा इसमें। मेन मेन चीज़ पढ़ लेते हैं पहले, उसके बाद बात करेंगे वैकेंसीज की। एस सी एस टी के लिए फ़ीस इसमें आप देख लेना कितनी है, वैसे फीस वैसे हंड्रेड रुपये फीस रहेगी इसमें। और आपको एज कितनी रहेगी, एज का रिलैक्सेशन मिलेगा अगर आप O B C, S C S T हो, ई डब्ल्यू एस हो, आपको रिलैक्सेशन मिलेगा एज का सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से। पीडीएफ काफ़ी बड़ा है, तो हम चलते हैं सीधे इसके एग्जाम सिलेबस बारे में बात देखेंगे। अगर मैं आपको पीडीएफ दिखाऊं सीधे तो हम चलते हैं 100 पेज नंबर पर। तो ये आपकी Post शुरू हो गई यहाँ से, कैसे कैसी Post है यहाँ पर देखो, यहाँ पर दिखाता हूँ अभी मैं आपको, वेट करना, और वीडियो को लाइक कर देना पहली बात, तो वीडियो को शेयर कर देना, क्योंकि ये बहुत बड़ी पीडीएफ है ये। देखो ये आपके Post के नंबर, सीरियल नंबर है, ये आपके रीज़न है, ठीक है। आप किसी रीज़न में भी जहाँ आपको दिखती है वैकेंसी आपके लिए है, आपकी क्वालिफिकेशन मैच करती है, आप उस रीज़न में फॉर्म भरो। और ये आपका Post नंबर है, रीज़न मतलब जहाँ आप रहते हो, आप उत्तराखंड दिल्ली वगैरह में रहते हो आपका नॉर्थ रीजन होगा, आप प-, प-, वेस्ट बंगाल आसाम रहते हो आपका नॉर्थ ईस्ट रीजन होगा, ऐसे साउथ रीजन होगा, एक सेंट्रल रीजन होगा, तो अलग अलग रीजन होंगे, उसमें वैकेंसी होगी। ये आपकी Post का नाम है, सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट, आपका chairman, library and information, fertiliser inspector, canteen attendant, Hindi typist, investigator grade 2, ठीक है।
ये आपके डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट देखो आपका लेबर ब्यूरो, आपका intelligence bureau, narcotics, Indian navy, Indian air force, आपके सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स यानी कि C I S F, central fertiliser quality insurance आपका, और साथ में कौन कौन सी है आपकी रॉ वगैरह में भी है। तो काफ़ी मल्टीपल और बड़ी Post इसमें रहने वाली है। एज लिमिट लिखा हुई है सबके अक्सर Post को आगे पेज के लिखी है, लेवल छः, लेवल चार, लेवल छः, लेवल छः, तो ये लेवल के अकॉर्डिंग Salary है। और लेवल सिक्स आपके सब लोग ग्रुप बी की Post होती है। यह क्वालिफिकेशन है graduation and above, graduation and above. तो यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन पता चलेगी नहीं, आपको बताऊंगा आपकी क्वालिफिकेशन आपको कैसे देखनी है। तो ये आपकी Post बटी हुई है एससी में, SC, OBC, UR, ESM, OH, other, EW, total Post यहाँ पर लिखी हुई है। देखो कितने सारी Post हैं, देखना अभी वैकेंसीज बहुत ज़्यादा रहने वाली है इसमें। तो अगर हम चलें इसमें, ये देखो डाउन करता रहूँगा मैं, तो तकरीबन बहुत सारे डिपार्टमेंट इसमें आ जाते हैं। तो 500 से ऊपर डिपार्टमेंट हैं जिसमें अलग अलग Post है। तो आपको पीडीएफ पढ़ना पड़ेगा, एक दो या दो दिन लगाने पड़ेंगे, तब आपको अपने लायक वैकेंसी मिल पाएगी। अगर नहीं मिल रही है तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, मैं आपको बता दूंगा वीडियो, ठीक है। वीडियो में टोटल 549 डिपार्टमेंट है जिनमें वैकेंसीज आई हुई है। तो टोटल Post कितनी है यहाँ पर लिखा हुआ, टोटल Post कितनी है यहाँ पर 5369 Post है। अगर मैं बात करूँ Post की, तो आज जो हम बात कर रहे हैं वो हम बात कर रहे हैं काउंसलर्स की। बहुत टाइम लगा इसे ढूंढने में भी। तो ये Post कौन सी है, रिहेबिलिटेशन काउंसलर की Post है। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन के लिखा है यहाँ पर ग्रेजुएशन एंड अबव लिखा हुआ है, ठीक है। आ, अब सेंट्रल गवर्नमेंट की Post है, बता दूं पहले ही। अब यहाँ पर क्या लिखा है, एक वैकेंसी है जनरल के लिए, अभी रुकना भी और वैकेंसीज भी हैं, ठीक है। एक वैकेंसी जनरल के लिए है। अब मास्टर डिग्री होनी चाहिए आपके पास साइकोलॉजी में, तो आप फॉर्म फिल कर सकते हो रिहेबिलिटेशन काउंसलर में, ठीक है। साथ में देखो क्या लिखा है, टू ईयर का आपके पास प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए सोशल वर्क में, या फिर सोशल वर्क में नहीं है तो वोकेशनल गाइडेंस में होना चाहिए, उसमें भी नहीं है तो एम्प्लॉयमेंट सर्विस में होना चाहिए, तो फॉर्म फिल कर सकते हो, ठीक है। कुल मिला के वोकेशनल गाइडेंस आता है आपका काउंसलिंग में, तो काउंसलिंग में स्कूल्स वगैरह में कहीं पर भी आपके पास दो साल का मिनिमम एक्सपीरियंस होना चाहिए। और प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस सोशल वर्क में, सोशल वर्क आता है आपका एनजीओ में आपने काम करा हो तो वो चल जाएगा, और बाकी एम्प्लॉयमेंट सर्विस में करियर गाइडेंस में काम करो तो वो भी चल जाएगा, ठीक है। और मास्टर डिग्री होनी चाहिए आपके पास साइकोलॉजी में, बस हो गया, कोई एक्सपीरियंस सॉरी कोई परसेंटेज वगैरह की दिक्कत नहीं है। एक Post जनरल के लिए है और अट्ठारह से तीस साल आपकी एज होगी जनरल में, बाकी S C S T O B C को रिजर्वेशन मिलेगा। ग्रुप बी की Post होगी जो आपकी नॉन गजेटेड Post होगी। Salary देखो पैंतीस हज़ार चार सौ से यहाँ पर एक लाख बारह हज़ार से ऊपर होगी, यानी कि थर्टी फाइव थाउजेंड, तो इन हैंड फिफ्टी से अबव भी आपकी Salary रहेगी। अलाउंसेस बहुत अच्छे मिलते हैं आपको। डिपार्टमेंट क्या है आपका, national career service centre for differential abled, ministry of labour and employment के अंदर आता है आपका। आपकी ज्वाइनिंग कहाँ होगी उसके बाद भी कर लेते हैं। यहाँ पर ज्वाइनिंग आपकी शिलोंग मेघालय में होगी। अभी आपको और Post मिलेंगे, रुकना अभी, ठीक है।
बस इतना ही है। आपको काम क्या करना है, यहाँ देख लो क्या काम है, सब काम लिखा हुआ है। उसके बाद अगर मैं दोबारा चलूँ तो अगली Post है आपकी रिहेबिलिटेशन काउंसलर की, ये आपकी सेंट्रल रीजन से, ठीक है। इसमें भी सेम क्वालिफिकेशन है आपकी, देखो मास्टर डिग्री इन साइकोलॉजी और वही टू ईयर एक्सपीरियंस। यहाँ दो Post है, एक जनरल की है, एक ओबीसी की है। ग्रुप बी की Post है, सेम डिपार्टमेंट आपका कहाँ है, national career service centre for differently able. यहाँ पर पोस्टिंग आपकी कानपुर उत्तर प्रदेश में होगी और ये लेवल छः की Post है ये भी। और I think ये कौन सी लेवल की थी देख लेते हैं एक बार, ये भी लेवल सेम लेवल की Post है और ये आपका काम रहेगा, ये आपकी प्लेस ऑफ पोस्टिंग कानपुर रहेगी, ठीक है। अब बात करें दोबारा नॉर्थ ईस्ट रीजन से है तो ये रिहेबिलिटेशन काउंसलर की Post है, सेम क्वालिफिकेशन रहेगी इसमें भी आपकी। और इसमें एक Post ईडब्ल्यूएस के लिए अट्ठारह तीस साल एज मांगी है, ग्रुप बी की नॉन गजेटेड Post है आपकी। और इसमें आपकी ज्वाइनिंग कहाँ रहेगी, इसमें दीमापुर नागालैंड Post रहेगी, ठीक है। तो ये तीन Post हो गई साइकोलॉजी के लिए, ठीक है। अभी कल एक वीडियो आएगी उसमें आपकी मैं देखूंगा, अभी मुझे कुछ Post मिली है तो मैं जल्दी में ये वीडियो बनाई है। एमएसडब्ल्यू के लिए Post है, उसमें इकोनॉमिक्स वालों के लिए है, ज्योग्राफी वालों के लिए है, सोशोलॉजी वालों के लिए Post है इसमें SSC में, और काफ़ी अदर अदर डिफरेंट सब्जेक्ट है जिसमें टोटल वैकेंसीज निकली हुई है, क्योंकि पीडीएफ बहुत बड़ा है और वैकेंसी ढूंढना काफ़ी टफ इसमें है, लग रहा है, क्योंकि बहुत टाइम लग कंज्यूमिंग है इसमें, बहुत ज़्यादा टाइम ले रहा है ये। अगर मैं बात करूँ इसके एग्जाम सिलेबस की, अभी देख लेना जो बाकी बच्चे हैं वो भी, उनका भी एग्जाम सेम ही होगा। तो एग्जाम का सिलेबस एक बार चेक करते हैं कहाँ पर रुकना है एक बार, क्योंकि वैकेंसी इतनी साढ़े पाँच सौ के करीब डिपार्टमेंट है जिसमें वैकेंसी ढूंढना थोड़ा टफ है कि कहाँ पर कौन सी वैकेंसी है, उनकी क्वालिफिकेशन समझ में नहीं आ रही है कहाँ कहाँ पर, क्योंकि कहीं पर लिखा नहीं है कि साइकोलॉजिस्ट है या सोशल वर्कर है, वहाँ पर लिखा है उन्होंने रिसर्च इन्वेस्टिगेटर, बस उसके अंदर क्या है तो वो जाके देखना पड़ता है। तो वो अगर आप देख लोगे तो काफ़ी अच्छी बात है, वरना मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा कल तक, कल या परसों में और वीडियो ले आऊँगा मैं इसके ऊपर। अभी तो काउंसलर्स की आई है तो अभी आपको और वैकेंसी भी देखने को मिल जाएंगी। अगर इसका सिलेबस की मैं एक बात करूँ, सिलेबस निकालते हैं इसका एग्जाम का सिलेबस चेक कर लेते हैं भाई, एग्जाम का सिलेबस क्या होगा इसमें, तो वो कहाँ पर है सिलेबस, सब कुछ इन्होंने पीडीएफ में एक बार दे दिया है इन्होंने। सिलेबस, सिलेबस आपका वही रहेगा, हंड्रेड मार्क्स का सिलेबस जो SSC कराती है, और हंड्रेड मार्क्स का आपका वो टोटल कितने डिवाइड, चार सेक्शन में डिवाइड होगा, मैं आपको बता देता हूँ। हंड्रेड मार्क्स का पेपर होगा, चार सेक्शन में डिवाइड होगा आपका, जिसमें ट्वेंटी फाइव की इंग्लिश होगी, ट्वेंटी फाइव की रीजनिंग होती है, ट्वेंटी फाइव की जनरल इंटेलिजेंस या सॉरी ट्वेंटी फाइव की जीके और ट्वेंटी फाइव का आपका मैथमेटिक्स रहेगा। टोटल फिफ्टी हंड्रेड मार्क्स का पेपर होगा और लेवल छः की जॉब आपको एक सिंगल एग्जाम में मिल जाएगी। तो इससे ज़्यादा आपको चाहिए क्या, मैं समझ नहीं आता मेरा। आप, आप लोग पढ़ाई करते रहो अपनी, एग्जाम आपका जून जुलाई में हो जाएगा, काफ़ी कम टाइम पर दो महीने आपको मिले रहे एग्जाम के लिए। अब देखो यहाँ पर सिलेबस आपको मिल जाएगा। सिलेबस की बात करें, यहीं पर आजकल से सिलेबस होना चाहिए, आ, रुको ये आ गया सिलेबस, देखो ये है आपका सिलेबस, ठीक है। ये आपका जनरल इंटेलिजेंस आपका पच्चीस मार्क्स का आएगा, तो पच्चीस क्वेश्चन आएंगे और एक क्वेश्चन दो मार्क्स होगा, टोटल फिफ्टी मार्क्स हो गए। जनरल अवेयरनेस पच्चीस नंबर की आएगी, नंबर ऑफ क्वेश्चन पच्चीस होंगे। मैथ्स आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन पच्चीस होंगे, इंग्लिश के पच्चीस क्वेश्चन होंगे, टोटल क्वेश्चन कितने हो गए हंड्रेड और टोटल मार्क्स कितने हो गए टू हंड्रेड, ठीक है। एक घंटा आपको मिलेगा इसमें और नेगेटिव मार्किंग आपकी पॉइंट जीरो फाइव जीरो की नेगेटिव मार्किंग होगी। अब इस मैथ्स में क्या आएगा, उसमें क्या आएगा, उसका सिलेबस ये रहा आपका, ये आपका जो है मैट्रिकुलेशन लेवल के लिए, ठीक है। तो आपका इंटेलिजेंस ये हो गई, अवेयरनेस हो गई, तो अलग अलग चीज़ें इसमें है, स्पोर्ट्स। अब ये देखो टेन प्लस टू के लिए हो गया। अब आपका ग्रेजुएशन का है ना, तो आप कहाँ देखोगे, आप यहाँ देखोगे। अब ये ग्रेजुएशन लेवल का हो गया सिलेबस। तो जो आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पे है तो आपका सिलेबस ये हो गया। जनरल इंटेलिजेंस, जनरल इंटेलिजेंस में ये टॉपिक रहेंगे आपके, ठीक है, ये टॉपिक आपको पढ़ने हैं। जनरल अवेयरनेस आपको ये पढ़ना है, पॉलिटी, हिस्ट्री, करंट अवेयरनेस, क्वांट में आपको ये पढ़ना है और इंग्लिश में आपको ये टॉपिक पढ़ना है। तो सिलेबस आपको दिया हुआ है सब कुछ, आप कंप्लीट तैयारी करो अपनी। बाकी जो अदर सब्जेक्ट वाले हैं, M S W, sociology, economics, geography, Hindi वाले के लिए Post है, तो उनके लिए कल वीडियो आ जाएगी, डोंट वरी। बाकी वीडियो को लाइक करो, वीडियो को शेयर करो। जल्द मिलते हैं अगली वीडियो तक, तो थैंक यू।